कुछ ही सालों में दोनों दोस्त अलग अलग कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं और अपनी पढ़ाई में लग जाते हैं। कॉलेज के बाद दोनों बिछड़ जाते हैं। एक दिन जतीन अपने स्कूल के सामने से गुजर रहा था। तभी उसने देखा कि स्कूल के पास ही एक छोटी सी दुकान है। बच्चों के खाने पीने का सामान बेचने की उस पर एक छोटा सा लड़का और उसकी माँ बैठी थी। जतीन पहचान जाता है कि ये तो वही भिखारन है जिसे रवि अक्सर पैसे दिया करता था। उन्हें देखकर उसे रवि की याद आ जाती है। लेकिन वो उसे कहाँ ढूंढे? कुछ ही देर में वो अपना ऑफ़िस पहुँच जाता है। ऑफ़िस में उसका मैनेजर जतीन से मीटिंग करता है। सर, आपके पापा के जाने के बाद पूरा बिज़नेस ही बैठ गया है। एक गलत साइट पर बिल्डिंग बनाकर सारा पैसा डूब गया। अब एक प्रोजेक्ट है, अगर ये हमें मिल जाए तो काम बन सकता है, वरना दो महीने में ही कंपनी और घर दोनों नीलाम हो जाएँगे। फिर जतिन बोलता है हम्म मैं ये बात जानता हूँ, पता नहीं किसकी नज़र लग गई हमारे बिज़नेस को। आप एक काम कीजिए, आप इस प्रोजेक्ट की डिटेल्स मुझे भेज दीजिए। कल उस नए इंजीनियर से मैं खुद मिलकर उसे प्लान समझाता हूँ। हमें किसी भी कीमत पर यह प्रोजेक्ट लेना ही पड़ेगा। अगले दिन जतीन जल्दी से तैयार होकर प्रोजेक्ट की फ़ाइल लेकर सरकारी दफ्तर में पहुँच जाता है। वहाँ पर वो इंतज़ार करने के बाद।